Hello friends, welcome to my channel Knowledge Slate. मैं हूं राकेश जोशी, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं चैप्टर फर्स्ट का पार्ट सेकंड लेके आया हूँ। फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा था कि Human Anatomy क्या होता है, उसकी क्या डेफिनेशंस हैं, ह्यूमन Physiology क्या होता है, उसकी क्या डेफिनेशंस है और उनकी क्या क्या ब्रांचेस हैं। तो एक बार मैं आपको रिवाइज करा दूँ। तो Human Anatomy है, Human Anatomy, Human Anatomy की जो डेफिनेशंस है वो है कि Human Anatomy is branch of medical science which deal with normal structure, shape and size of body. वही नॉर्मल जो Human Physiology है उसकी क्या डेफिनेशन है। Human Physiology is science of medical science which deal with normal functioning of various parts of body. मतलब जो भी शरीर रचना से संबंधित है, शरीर के आकार से संबंधित है, उनकी लोकेशन से संबंधित है, वो सारी चीज़ें हम Human Anatomy में पढ़ते हैं और Human Physiology में पढ़ते हैं उनके कार्यों को। चलिए इसी कंटिन्यूशन में हम पार्ट सेकंड जो है चैप्टर फर्स्ट का इम्पोर्टेंट Anatomical Positions उसके बारे में पढ़ेंगे कि जो Anatomical Positions हैं उसके क्या इम्पोर्टेंस हैं, क्या उसका महत्व है। So anatomical position use to describe the relative positions of various body parts. जो Anatomical Positions होती है ये नॉर्मली कब यूज़ होती है, जैसे हम बॉडी का डिसेक्शन कर रहे हैं या किसी बॉडी का ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं तो उस केस में बॉडी को क्या पोजीशंस देनी है, उस पोजीशंस के बारे में जो भी हम पढ़ते हैं, जो भी उसका डायरेक्शंस होता है वो Anatomical Positions के अंतर्गत आता है। इसमें सबसे पहले हमारी होती है Anatomical Positions. जैसा कि आप डायग्राम फर्स्ट में देख रहे हैं कि ये एक ह्यूमन बॉडी है जो सीधी खड़ी हुई है, इसकी आईज जो है आगे फ्रंट को देख रही है, इसकी जो दोनों भुजाएं हैं ये हो रही है, ये साइड में है और बॉडी पूरा इरेक्ट पोजीशन में है। तो ये पोजीशन जो है Anatomical Position कहलाती है। चलिए इसको देखते हैं। In this position the body stand erect. Erect मतलब सीधा और स्टैंड मतलब खड़ा होना। देखिए ये बॉडी सीधी खड़ी हुई है। Eyes and face looking forward, इसके जो आईज है और जो चेहरा है वो आगे की ओर देख रहा है, looking forward. Arms at sides with palm facing forward, इसके जो आर्म्स हैं, इसकी जो भुजाएं हैं वो साइड में है, बगल में है, और पाम्स फेसिंग फॉरवर्ड, पाम मतलब हथेली, ये जो पाम वाला जो एरिया है इसे पाम कहते हैं। जो पाम है ये आगे की तरफ है, इस तरह से है। Feet pointed forward and slightly apart, ये जो फीट हैं, इस बॉडी के जो फीट हैं ये पॉइंटेड फॉरवर्ड है, आगे की तरफ है और थोड़े से दूर है। तो ये वाली जो पोजीशन है वो Anatomical Position कहलाती है। कोई पूछ ले आपसे कि Anatomical Position क्या होती है, तो Anatomical Position एक ऐसी पोजीशन होती है जिसमें बॉडी सीधी खड़ी हुई होती है, स्टैंड इरेक्ट होती है, आईज आंखें जो, जो होती है और उनका जो चेहरा होता है वो आगे की ओर होता है, looking forward, arms at the sides with palm facing forward, feet pointed forward and slightly apart. Next जो पोजीशन आती है वो आती है आपकी Supine Position. Supine Position normally जो हम सोते हैं, पीठ के बल जो हम सोते हैं वो Supine Position कहलाती है। जो सेकंड डायग्राम आपको दी हुई है ये Supine Position, जो पीठ के बल लेटा हुआ है ये बॉडी है, तो हम Supine Position कहते हैं। This is the most natural position of body, ये सबसे सामान्य बॉडी, बॉडी, बॉडी पोजीशन है। In this position patient lies, lies मतलब सोया रहता है या लेटा हुआ रहता है, विथ his और हर बैक और लाइंग विथ फेस अप, उसका चेहरा ऊपर की ओर होता है और बैक पीछे की तरफ होती है। उस पोजीशन को बोलते हैं हम Supine Positions. थर्ड पोजीशन है हमारी Prone Position, जिसको हम पीठ के बल सोना या पेट के बल सोना कहते हैं। It is opposite to Supine Position, ये जस्ट Supine Position के अपोजिट होती है। Supine Position में हम कमर के बल लेते हैं और Prone Position में हम पेट के बल लेते हैं। In which person lying flat with chest down and back up. अभी कोरोना में जो ऑक्सीजन सेचुरेशन को बढ़ाने के लिए ये पोजीशन सबसे मददगार थी, जिसे हम Prone Positions कहते हैं। सो आप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि Anatomical Positions क्या होती है, Supine Position क्या होती है और Prone Positions क्या होती है। इन तीनों पोजीशंस का उपयोग हम बॉडी के ऑब्जर्वेशन में, बॉडी के डिसेक्शन में करते हैं। एक बार मैं आपको वापस रिवाइज करवाता हूँ। Anatomical Positions क्या होती है? ऐसी पोजीशन जिसमें body stand erect, eyes and face looking forward, arms at sides with palm facing forward, feet pointed forward and slightly apart. ऐसी पोजीशन जिसमें बॉडी सीधी खड़ी हुई होती है, आंखें और चेहरा आगे की ओर देखा, देखता है, भुजाएं जो होती है साइड में होती है, पाम जो होता है फेसिंग फॉरवर्ड आगे की ओर लिए हुए होता है, फीट जो होते हैं, पैर जो होते हैं वो पॉइंटेड होते हैं आगे की तरफ और थोड़े से दूर दूर होते हैं। Supine Position, this is the most natural position in which patient is lies with his back और लाइंग विथ फेस अप। ऐसी पोजीशन जिसमें पेशेंट बैक के ऊपर सोया हुआ होता है, मतलब अपनी कमर पे सोया होता है और चेहरा उसका ऊपर की होता है। उसी तरह Prone Position just Supine Position के अपोजिट होती है। इसमें जो पेशेंट होता है या बॉडी जो होती है वो चेस्ट के बल या पेट के बल लेटी हुई होती है। सो दोस्तों आपको समझ में आएगा। आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और इस अंत तक इस वीडियो को देखते रहें। नेक्स्ट आपका आता है important anatomical plans. Important anatomical plans, plans क्या होते हैं? प्लान्स अपने आप में एक इमेजिनरी लाइंस होती है, मतलब काल्पनिक रेखाएं होती है that divide the body into sections. कोई पूछ ले कि what is the anatomical plans, तो एनाटॉमिकल या body plans are imaginary lines, एक काल्पनिक रेखाएं होती है that divide the body into sections, जो बॉडी को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करती है। It is useful for identification of specific area. हमारे शरीर के जो स्पेसिफिक एरिया है, स्पेसिफिक ऑर्गन है, उसको डिफाइन करने के लिए, उनकी पहचान के लिए हम एनाटॉमिकल प्लान्स का उपयोग करते हैं। देखिए कौन-कौन से प्लान है। पहला जो प्लान है वो हमारा फ्रंटल प्लान्स है, सेकंड हमारा Saggital Plane है, थर्ड हमारा हॉरिजॉन्टल प्लान है और फोर्थ हमारा ओब्लिक प्लान है।
दोस्तों, आपको ये टर्म्स थोड़ी सी अनजान लग रही हो या स्ट्रेंज लग रही होगी, क्योंकि एनाटॉमी में आ, कुछ वर्ड्स हैं जो इनिशियली आपको थोड़े से स्ट्रेंज लगते हैं, नए नए लगते हैं, लेकिन जब जब आप इसका रिवाइज करोगे आपको ये फेमिलियर होते जाओगे इन शब्दों से। सो सबसे पहले हम देखते हैं frontal plan. Frontal plan also called coronal plan. जो फ्रंटल प्लान है उसको हम कोरोनल प्लान भी कहते हैं। It divides the body into anterior and posterior. अभी एंटीरियर और पोस्टीरियर क्या होता है, तो इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका ए से स्टार्ट हो रहा है, एंटीरियर मीन्स आगे की ओर, जो आगे का जो हिस्सा होता है उसे हम एंटीरियर कहते हैं, और पोस्टीरियर जो पीछे का जो हिस्सा होता है, पीछे वाला जो हिस्सा होता है उसको हम कहते हैं पोस्टीरियर। तो फ्रंटल प्लान क्या हुआ? फ्रंटल प्लान ऐसा प्लान जो बॉडी को दो भागों में आगे की ओर पीछे की ओर डिवाइड कर दे, उसे हम कोरोनल प्लान कहते हैं। देखिए इसको इस डायग्राम के थ्रू समझिए आप। ये हमारा कोरोनल प्लान है, ये बॉडी का आगे वाला हिस्सा है और पीछे वाला हिस्सा है, इस दोनों को एक कोरोनल प्लान या फ्रंटल प्लान डिवाइड कर रहा है दो हिस्सों में। नेक्स्ट आता है आपका sagittal plane. This plan divide the body into right and left sections. दाएं और बाएं भागों में जब हम बॉडी को डिवाइड करते हैं, एक इमेजिनरी लाइन क्रिएट करते हैं, तो वो वाला जो प्लान है वो कहलाता है हमारा Saggital Plane. देखिए ये वाला जो प्लान है आपको Saggital Plane कहला है, ये वाला। नेक्स्ट है आपका horizontal plane, also called transverse plane. Horizontal plane को हम ट्रांसवर्स प्लान भी कहते हैं। It divides the body into upper and lower sections. मतलब ऐसा प्लान जो हमारे शरीर को अपर सेक्शन में या लोअर सेक्शन में डिवाइड करता है उसे हम हॉरिजॉन्टल प्लान कहते हैं। अब अपर सेक्शन को जो मेडिकल टर्म्स है उसको हम सुपीरियर के नाम से जानते हैं। सुपीरियर मतलब ऊपर, और लोअर जो एरिया होता है उसको हम इंफीरियर के नाम से जानते हैं, मतलब नीचे वाला पार्ट। सुपीरियर और इंफीरियर सेक्शन में जब बॉडी डिवाइड होती है तो वो हॉरिजॉन्टल प्लान के द्वारा होती है। नेक्स्ट ऑब्लिक प्लान। ऑब्लिक का मतलब होता है तिरछा, तो it divide the body obliquely, मतलब जो बॉडी तिरछे में के रूप में या ऑब्लिकली जब डिवाइड होती है अपर और लोअर सेक्शन में, तो वो प्लान कहलाता है ऑब्लिक प्लान। इसको आप और इजीली इस डायग्राम से समझ सकते हैं। ये हमारा Saggital Plane है। देखिए Saggital Plane क्या कर रहा है, बॉडी को लेफ्ट एंड राइट में डिवाइड कर रहा है। ये हमारा कोरोनल प्लान है जो बॉडी को एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, आगे वाला और पीछे वाले हिस्से में डिवाइड कर रहा है। ये हमारा ट्रांसवर्स प्लान है जिसे हम हॉरिजॉन्टल प्लान भी कहते हैं। ये हमारी बॉडी को यहाँ से यहाँ तक का हिस्सा और यहाँ से यहाँ तक का हिस्सा दो भागों में डिवाइड कर रहा है। ये हमारा ट्रांसवर्स प्लान, ठीक है। तो इस तरह से आज आपने पढ़ा anatomical plans and anatomical positions. Next chapter में या इसी चैप्टर के हम नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे various body cavities and terminology used in human anatomy and physiology subject. आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल का नाम है Knowledge Slate और मैं हूं Rakesh Joshi. Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Bye bye, good night.